हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि कमेंट सेक्शन में लोग पूछते हैं, सर ये शेयर तो डाउन जा रहे हैं, आप इनके बारे में वीडियो नहीं बना रहे हो, मतलब कोई इसमें गड़बड़ है क्या? सो दोस्तों, वापस क्लियर कट कहना चाहूँगा कि ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात कर रहा हूँ कि मुझे तो लगता है कि इन SHARES को लॉस में बेचने वाला, या दोस्तों वापस वर्ड यूज़ करो मैं, लॉस में बेचने वाला, इन SHARES को लॉस में बेचने वाला कोई बेवकूफ़ी हो सकता है। प्रॉफिट में आप बेच सकते हो, प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट लेना ये कोई गलत बात नहीं है, बट आप लोग अगर इनको लॉस में बेचोगे तो शायद से हम लोग कह सकते हैं कि कोई बेवकूफ़ी ऐसी चीज़ें यहाँ पे कर सकता है। सो एग्जैक्टली कौन किन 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 SHARES की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, एक लिस्ट है, फटाफट यहाँ पे उन्हीं SHARES को कवर कर लेते हैं। सो रिटेल निवेशक उनमें ये यूजुअली प्रॉब्लम हो जाता है, वो डर जाते हैं। सो मैं कोई आप लोगों को गलत मोटिवेशन नहीं दे रहा हूँ कि नहीं नहीं इसमें कुछ अच्छा होगा, मैं आप लोगों को कुछ प्रूफ भी दिखाऊंगा, तो उसके बाद आप लोग चाहो तो आगे कंटिन्यू कर सकते हो, वरना आप चाहो तो इग्नोर भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा SMKC चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना। सो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। उसी के साथ साथ Stock Market Classes इस चैनल को भी जरूर फॉलो कर लेना। एंड आज का ये वीडियो भी बहुत सारे लोगों ने देखा है, तो आप अभी तक नहीं देखे, सुपर आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को आप लोगों ने ज़रूर देख लेना चाहिए। सो दोस्तों वापस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ज़रूर एक छोटा सा जो मैसेज लास्ट वीडियो में भी दिया था वापस देना चाहूँगा। प्लीज़ यहाँ पे अलर्ट रहना, बहुत सारे लोग मेरे नाम से आप लोगों को कॉल भी कर रहे हैं, कॉन्टैक्ट भी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में नंबर छोड़ते हैं, ऐसे नंबर बिल्कुल मत छोड़ना। मतलब आप सभी लोगों को पता है फ्रॉड वाले लोगों की कमी नहीं है यहाँ पे, वो मेरे नाम से आप लोगों को से पैसे भी मांगते हैं। सो ऐसे लोगों से ज़रूर बच के रहना, मैं आपसे कभी भी पैसे नहीं मांगता हूँ। बहुत सारे लोग आप लोगों को पता है टेलीग्राम्स के ऊपर भी मेरे नाम के फेक चैनल्स बन चुके हैं जो कि आपसे पैसे मांगते हैं कि मेंबरशिप ज्वाइन कर लेना, या फिर बताते हैं कि ये ये ब्रोकर ये मैं सजेस्ट कर रहा हूँ। तो मैंने आज तक ऐसा कभी भी नहीं किया है, अगर मैं चाहूँ तो फ्यूचर में कर सकूँगा, बट मैंने आज तक ऐसा नहीं किया है। सो संभल कर लेना, ये सारे लोग आपसे चीटिंग यहाँ पे करने की कोशिश कर सकते हैं एंड यहाँ पे आप, आपका पैसा यहाँ पे वो लेके आपको डुबा भी सकते हैं। सो बिल्कुल संभल के रहना, मैं अपने ओर से ज़रूर कोशिश करूँगा लीगली इनके अगेंस्ट एक्शन लेने के लिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्रॉड वाली चीज़ है। तो आपको सिर्फ संभल के रहना ऐसे फ्रॉड लोगों से, क्योंकि Stock Market में ये ऐसी चीज़ें बहुत होती हैं एंड वो आपके जैसे लोगों को, मतलब जो छोटे रिटेल भोले वाले निवेशक होते हैं उनको यहाँ पे पकड़ने की कोशिश करते रहते हैं। सो हंड्रेड परसेंट संभल के रहना है आप लोगों को, तो फिर आपका कोई भी कुछ यहाँ पे बिगड़ नहीं सकता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि एक ऐसा शेयर था विप्रो जो कि बहुत टाइम लगा, मतलब आप लोगों को बताना चाहूँगा ऐसे मैंने बहुत बार वीडियो बनाए थे, अभी जाके उन लोगों को पता चला कि मैं क्यों बार बार वीडियो को रिपीट करता था। अब जाके वो लोग ऐसे कमेंट कर रहे कि सर आप वीडियो बनाते थे, हम लोग मजाक भी उड़ा के करते थे कि सर कितनी बार आप लोग बोल रहे हैं कि इनको नहीं बेचना है, नहीं बेचना है, होल्ड करना है, पाप लग जाएगा। अभी जाके समझ में आया, क्योंकि दोस्तों जो अच्छे SHARES होते हैं ना वो कमबैक ज़रूर करते हैं। Stock Market में देखिए वो शेयर कब बढ़ेगा एग्जैक्टली वो हमारे हाथ में नहीं होता है। हमें इतना पता है कि कंपनी अच्छी कर रही है ना, तो कंटिन्यू रहने का। सो विप्रो ने भी क्या किया कि यहाँ पे लोगों के बहुत टाइम लिया, पेशेंस स्टेट, इतना पेशेंस टेस्ट किया। आप लोग देख सकते हैं मैंने एक साल का चार्ट पैटर्न आपके सामने लगाया, आप देख सकते हो कितना टाइम तक ये शेयर एक ही दायरे में बार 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 एक ही दायरे में था एंड फाइनली जाके अभी वो ब्रेकआउट डे के ऊपर चला गया है। मतलब ये सिर्फ एक एग्जाम्पल था। उसी के साथ साथ एच सी एल टेक्नोलॉजी, वो भी आप लोगों ने सुना होगा, बताया था होल्ड कीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Bonus के बाद में मैंने कहा था सर लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, कोई बात नहीं, होल्ड कीजिए, जब आपका वक्त आएगा वो इस तरीके से भागेगा तब पूरी भीड़ आएगी उसको खरीदने के लिए, तब आप लोगों ने मज़े करने। सो जो लोगों को मेरे ये जो वर्ड्स है अभी समझ में आ रहे कि मैंने ऐसे क्यों बोला था। कुछ ऐसे SHARES में आपको ज़रूर बताऊंगा कि देखिए Stock Market में ऐसा कभी ना कभी होता ही है कि अच्छे अच्छे SHARES भी नीचे टूट जाते हैं। इसका अर्थ ये नहीं कि उसमें से एग्जिट हो जाओ, आप चाहो तो हो सकते हो, वो आपका अधिकार है, बट मैं आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कुछ SHARES बताऊंगा जो कि आप लोगों ने लॉस में निकालना चाहिए डर के मारे, वरना ऐसे लोगों को हम लोग बेवकूफ़ी बोल सकते हैं। तो सबसे पहला एक स्टॉक है जिसका नाम है Muthoot Finance. Yes, Muthoot Finance में बहुत सारे लोग डरे सहमे से रहे, सर इसका क्या होगा, ये होगा वो होगा। मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि आप लोगों ने डरना नहीं चाहिए, आपका डिसीजन आप ले सकते हो, आप चाहो तो एग्जिट कर सकते हो, मैं रोकूंगा नहीं। बट मुझे ऐसा लगता है कि कोई टेंशन की बात नहीं, बहुत बड़ी कंपनी है, अच्छी कंपनी है, बहुत अच्छा खासा कंपनी का बैकग्राउंड भी है। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे, मतलब 2011 से कंपनी ने शुरुआत की थी, 2011 से 2020 मतलब 9-10 साल हो चुके हैं, अच्छा परफॉर्मेंस दिया। 175 का शेयर अभी 1000 पर जा चुका है, 1100 पे जा चुका है, हम लोगों ने 700 पे बाय किया था। सो कोई टेंशन की बात नहीं, ऐसा मुझे लगता है। बहुत सारे लोग पूछते हैं सर गोल्ड का प्राइस बहुत ज़्यादा हाई पे, अभी वो नीचे फिसलेगा तो इस कंपनी का क्या होगा। याद रखना गोल्ड का प्राइस, Stock Market, ये सारे कैसे हैं, कितने भी फ्लक्चुएट हो जाए, मतलब ऊपर जाएंगे नीचे जाएंगे, बट इनकी जर्नी हमेशा अप ट्रेंड में रहेगी। कितना भी बोल लो आप लोग, इससे पहले भी लोग बोलते थे अरे गोल्ड इसके नीचे फिसलेगा, ये होगा वो होगा, आज देख सकते हो पचास हज़ार गया, उसके ऊपर गया, तो ये चलेगा। आगे भी फ्यूचर में गोल्ड नीचे आएगा, वक्त ज़रूर लग सकता है, बट सिक्सटी थाउजेंड जाएगा, बाद में सेवेंटी जाएगा, ये चलने ही वाला है, ये एक साइकिल है। तो ये याद रखना कि मुथूट फाइनेंस अगर आप लोग लॉस में बेचने के लिए जा रहे हो तो ये बेवकूफ़ी साबित हो सकती है। हम लोग अभी भी प्रॉफिट में हैं, आप चाहो तो पुराने वीडियोस देख सकते हो, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप लोग प्रूफ के लिए देख लेना। हम लोगों ने 700 800 के रेंज में लिया था। मेरे वाले लोग चाहे तो प्रॉफिट बुक कर सकते हो, वो आपका अधिकार है, आपको जो सही लगता है वो। बट कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने हायर लेवल पे खरीदा है, सर हम लोगों ने 1200 में गलती से खरीदा, मतलब उसके नियर बाय खरीदा, क्या हम लोग निकाल दें? तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। इतने शॉर्टर पीरियड स्पैम अगर आप लोग अपना नजरिया रखोगे तो आपको सब शेयर से ही एग्जिट करना पड़ेगा, कितना भी आपको अच्छा शेयर ला के दो। तो यही कहना चाहूँगा कि होल्ड कीजिए, ऐसा मुझे लगता है, बाकी डिसीजन आपके ऊपर है। नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं, टाइटन। यस, टाइटन जैसे कंपनी के ऊपर भी लोग डाउट खाते हैं कि क्या करें, बहुत समय हो गया, पूरा मार्केट रिकवर हो गया, बट ये शेयर 1300 के यहाँ पे आता ही नहीं है।
1200 के ऊपर मतलब जाने का इसका नाम ही नहीं है, बार बार नीचे आ रहा है। क्या अभी हम लोग इसको कट करके मतलब लॉस बुक करके कोई दूसरे शेयर में शिफ्ट करें? कोई फ़ायदा नहीं, ऐसे बार बार शिफ्ट नहीं करना होता है। दोस्तों देखिए, जब ब्रेकआउट मिलता है ना, टीसीएस भी आप लोगों को पता है डेढ़ साल से हम लोग इंतजार कर रहे थे, अब होगा अब होगा अब होगा अब होगा, हुआ हो ही नहीं रहा था। कितना मेरा इन्वेस्टमेंट अटका हुआ था उसमें। फाइनली जाके वो जिस तरीके से 2300 पे फटा, वो डायरेक्टली हम लोग को 2500 के लेवल्स के आसपास देखने को मिल रहा है। सो ये पेशेंस का खेल होता है, हम लोगों को सही शेयर चुनना होता है, उसके बाद वो बढ़ना कब है वो खुद डिसाइड करेगा, राइट। सो टाइटन भी अच्छी कंपनी, जब ब्रेकआउट आएगा तब आप लोगों की इतना, अब अभी आप लोगों ने होल्ड किया है, आपकी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। सो आप लोगों ने होल्ड करना चाहिए, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। बाकी डिसीजन आप ही के ऊपर मैं जरूर छोड़ूंगा। उसके बाद आईजीएल इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड, ये भी शेयर नीचे आना शुरू, कमेंट सेक्शन भरना शुरू, क्या करे क्या करे। बहुत पुरानी कंपनी आप लोग देख सकते हो, एक बार आप चाहो तो एमजीएल के ऊपर डाउट कर सकते हो, चलो ये कंपनी नहीं, आईजीएल देख लेना 2003 से कारोबार कर रही है। ये उतार चढ़ाव के इसके लिए पहले नई नहीं है, इससे पहले भी ये कंपनी 40-40% टूट चुकी है। यहाँ से भी चाहे तो वो 200 तक आ सकता है, फिर भी कहूँगा कि होल्ड कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये स्टॉक मार्केट लॉन्ग रेंज की जर्नी है, कभी इसके दाम कम होंगे, कभी उसके दाम कम होंगे, वो बढ़ेगा, कॉम्पिटिटर्स को एडवांटेज होगा तो ये गिरेगा, ये चलता रहता है, ये चलता रहेगा और आगे भी चलेगा। तो इसका अर्थ ये नहीं कि आप लोग लॉस में निकाल दो, राइट। तो सिचुएशन के हिसाब से मैं यही कहना चाहूँगा कि आईजीएल भी अच्छी कंपनी है, क्यों लॉस में उसको निकल रहे हो आप? प्रॉफिट में हो तो आपका डिसीजन है, आप चाहो तो ले सकते हो, बट लॉस में निकालने वाला मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि आप इम्पेशेंट हो, ये डिसीजन खराब हो सकता है। उसके बाद H D F C A M C, ये मेरा खुद का डिसीजन है, आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो या फिर इग्नोर कर सकते हो। ये शेयर मैं खुद भी बोल चुका हूँ सेपरेट वीडियो बना के, ये कि नीचे जाने वाला है एंड इस नीचे जब ये गिरेगा तो मैं एक्यूमुलेट करने वाला हूँ। मैंने इससे पहले भी ऐसा ही एक्यूमुलेट किया था, आप देख सकते हैं मैं बात कर रहा हूँ जब ये लिस्ट हुआ था, लिस्ट होने के बाद ये ज़रा ज़बरदस्त गिरा था, नियर बाय 1200 तक आया था, तभी मैंने 1500 पे भी बाय किया था, 1400 पे भी बाय किया था, नीचे जितना हो सके मैंने बाय किया था। उसके बाद वो लगभग बहुत टाइम, टाइम तक शांत रहा, जब पूरा माहौल शांत हो गया, रिटेल निवेशक बेच के निकल गए, उसके बाद वो इस तरीके से भागा पागलों की तरह, तो आप देख सकते हो डायरेक्टली 4000 के करीब आ गया। सो, यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन करते हैं ये ऐसे ख़राब एनवायरनमेंट में। हाँ, एक बात ज़रूर है कि रिस्क तो ज़रूर है, मैं कोई गारंटी नहीं दे सकता कि चलेगा ही चलेगा, बट मेरा जो कहना था वो मैंने उस वीडियो में बता दिया था कि H D F C group का है, प्रमोटर ने 75-25 का रूल कंप्लाई किया है। म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री मेरे हिसाब से बंद नहीं हो सकती, स्ट्रगल कर सकती है बट बंद नहीं होगी, आने वाले समय में वो ज़रूर कम बैक करेगी। तो ये लॉन्ग रेंज का मेरा थिंकिंग होता है, मैं कभी एक दो साल की नहीं सोचता हूँ, मैं लंबा अवधि का सोचता हूँ। बट जब भी पैसा बनेगा सब तब छप्पर फाड़ के पैसा बनेगा, तब हम लोगों को खरीदना नहीं होता है। आप सभी लोगों को पता है रिलायंस में हम लोगों ने नीचे लेवल पे खरीदा और अभी हम लोग मस्त एंजॉय कर रहे हैं। जिसको जो बाइंग करनी है रिटेल मतलब रिलायंस रिटेल में नए इन्वेस्टर की न्यूज़ आनी है, वो आ जाने दो, अभी एंजॉय करने का वक्त है, राइट। तो ऐसी चीज़ें होती है। सो ये स्ट्रगलिंग पीरियड होता है, यहाँ पे अगर निवेश करोगे सो डेफिनेटली वो आगे पेड़ बड़ा होगा और आगे जाके आपको छाव ज़रूर देगा। इसको मोटिवेशन के स्टेटमेंट में मत लेना कि हाँ सर आप ज़बरदस्त बोलते हो मैं बाय करूँगा। सोच समझ कर आप लोगों ने डिसीजन ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि ये जिगर का काम है। मैं भी गलत जा सकता हूँ, इसके पहले भी जा चुका हूँ, बट मुझे ऐसा लगता है कि H D F C A M C future में ये ज़रूर आपको अच्छा खासा रिटर्न दे पाएगा। उसी के साथ साथ अभी जो मैंने वीडियो बनाया था, आप सभी लोगों को पता है बजाज ग्रुप का शेयर बजाज फिनसर्व बिल्कुल भी नहीं, लोग लॉस में निकालने की बात कर रहे हैं, ज़रूर जाएगा, टाइम ज़रूर लेगा, फाइनेंस सेक्टर में दिक्कत है, बैंकिंग में दिक्कत है, बिंदास होल्ड कीजिए, ऐसा मेरा मानना है। डेट फ्री कंपनी है, इंश्योरेंस सेक्टर वाली कंपनी है, ज़रूर कंटिन्यू कर लेना। उसके बाद कोटक महिंद्रा बैंक एक नंबर बैंक है, ज़बरदस्त बैंक है, बट स्ट्रगल कर रही है, स्ट्रगल कर रही है, इसका अर्थ ये क्या है, छोड़ दो इसको भी। तो ऐसा हर एक स्टॉक आपको छोड़ना पड़ेगा। आप मुझे लिस्ट बना के दीजिए, टॉप ट्वेंटी स्टॉक की लिस्ट बना लीजिए अभी के अभी, टॉप ट्वेंटी, एंड पिछले छः महीने में उनकी गिरावट कितनी थी नोट कीजिए, सभी के सभी बीस, तीस, चालीस परसेंट, पचास, साठ परसेंट गिरे थे। तो ऐसे गिरावट में तो हर एक शेयर से एग्जिट करना पड़ेगा। तो टॉप ट्वेंटी के ऊपर अगर आपको भरोसा नहीं है सो आप कैसे टिक पाओगे? एंड ये तो टॉप टेन में आने वाली कंपनी है। सो गिरावट होना ये Stock Market में एक आम बात होती है। रिटेल निवेशकों को ये मैं बार बार बोल के, अभी वो पॉलिश हो चुके हैं, अभी उनको डर नहीं लगता, गिरना है ना, हाँ गिरने दो, कोई बात नहीं, जिस दिन भागेगा हम, हम लोगों को रिकवर होकर प्रॉफिट ज़रूर होगा। और ये लोगों ने एक्सपीरियंस किया है विप्रो जैसे शेयर में, एचसीएल टेक जैसे शेयर में, टीसीएस जैसे शेयर में, इन्फोसिस जैसे शेयर में, तो ये होगा ज़रूर, बट वक्त लगेगा। कितना लगेगा वो मैं भी नहीं बता सकता। ये यहाँ से आधा भी हो सकता है, हो सकता है, मार्केट में डिपेंड करते हैं, न्यूज़ क्या आती है उसके हिसाब से, बट खत्म नहीं होगा ये भी मैं बताऊंगा। एंड ये भी कहूँगा कि आपकी जो बाइंग लेवल है उसको क्रॉस करके ये ऊपर चला जाएगा। सो एक जो सब्र दिखाते हैं ना उनको ये फ़ायदा होता है। अगर आप चाहो तो लॉस बुक कर सकते हो, मैं रोकूंगा नहीं, बट ऐसे स्टॉक्स को लॉस में निकालना ये बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी वाले डिसीजन होते हैं। सो दोस्तों इन्हीं स्टॉक के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रही थी, जो कि मुझे ऐसा लगा कि मैं और एक वीडियो अलग से बनाने वाला था, बट मुझे लगा कि चलो इसके ऊपर वीडियो बनाते हैं। बहुत ही ऐसे पेन हो रहा था कि इत-, ऐसे अच्छे अच्छे स्टॉक्स को रिटेल इन्वेस्टर सिर्फ डर के कारण कि सर हम लोगों ने हायर लेवल पे खरीदा, सोच रहा था कि नीचे आ गया तो अभी बेच दूंगा, तो ये और नीचे गया, अभी और नीचे गया, क्या बेचना चाहिए? तो मुझे ऐसा लगता है कि इन जितने भी स्टॉक्स के मैंने नाम लिए ये भी एक दिन विप्रो जैसे कमबैक ज़रूर करेंगे, एचसीएल टेक जैसे कमबैक ज़रूर करेंगे। सिर्फ पेशेंस आप लोगों ने यहाँ पे दिखाना चाहिए। फाइनल डिसीजन आप ही के ऊपर है, आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो, आप चाहो तो इग्नोर कर सकते हो, क्योंकि देखिए प्रॉफिट होगा तो आपको होगा, लॉस होगा तो वो भी आपको होगा। सो मेरे ऊपर भरोसा रखना है नहीं, वो आपके ऊपर है। मैं कभी भी आप लोगों को ऐसे गुमराह करने वाली चीज़ें नहीं बताता, जितना हो सके बेस्ट लेवल की जो चीज़ है आपको समझाने के लिए कोशिश करता हूँ। सो अगर आपको अच्छा लगे तो फॉलो कर लेना, अगर नहीं लगे डिसएग्री करते हो तो बिंदास आप चाहो तो इसको इग्नोर भी कर सकते हो। सो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ यहाँ पे शेयर करना, तो उनको भी सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in next video. तब तक के लिए बाय बाय।